तो वेल दोस्तों, फाइनली blackclover का मांगा चैप्टर 277 रिलीज हो चुका है एंड सीरियसली इसके लिए हम लोगों ने बहुत ज़्यादा वेट किया है। पर जो भी हो, आज हम लोग blackclover का मांगा चैप्टर 277 कवर करेंगे। तो बेसिकली ये चैप्टर yuno लैंग्रीज वर्सेस जेनॉन के आगे के फाइट के ऊपर है और चार्लोट रील वर्सेस वेनिका के ऊपर है। तो 277 स्टार्ट करने से पहले पिछले चैप्टर में जो हुआ था उसके बारे में मैं थोड़ा बहुत बता देता हूँ। तो पिछले चैप्टर में हम लोगों ने देखा था कि yuno और लैंग्रीज जेनॉन से फाइट करने के लिए पहुंचते हैं एंड तीनों के बीच में फाइट स्टार्ट हो जाता है एंड फाइट होते करते करते yuno का एक न्यू फॉर्म आ जाता है एंड फिर yuno जेनॉन के ऊपर एक बहुत ज़्यादा ही खतरनाक अटैक करता है, उसके हार्ट में ही अटैक करता है एंड फिर वो चैप्टर एंड हो जाता है एंड उसके आगे जो होगा वो सब चीज़ तुम लोग को इस चैप्टर में पता चल जाएगा। तो चलो 277 स्टार्ट करते हैं। तो स्टोरी कंटिन्यू होता है एंड yuno बोलता है जो मर रहा है वो तुम हो जेनॉन, तुम इस फैक्ट को रिग्रेट करते करते मारोगे कि तुमने गोल्डन डॉन के पे हाथ उठाया। एंड फिर जेनॉन मरने लगता है एंड लैंग्रीज बोलता है इसे हराने के बाद हम लोग डिसेंट ऑफ क्लिपोथ, मतलब कि जो रिचुअल ये लोग कर रहे हैं उसका नाम है, तो उसे ख़त्म करके उसे रोक के हम लोग कैप्टन वेंजांस को बचा लेंगे। एंड फिर सीन चेंज हो जाता है और फोकस किया जाता है चार्लोट, रील और वेनिका के ऊपर। तो यहाँ वेनिका बोलती है मैंने सुना कि कुछ लोग बिना परमिशन के यहाँ आ गए हैं, पर ये नॉयल नहीं है। एंड फिर वेनिका चार्लोट और रील को बोलती है चलो देखते हैं तुम लोग से फाइट करने में कितना मजा आता है। तो फिर उसके बाद वेनिका बोलती है हम लोग फाइट नहीं कर सकते जब तक तुम लोग हमारे 8 मेंबर्स को हरा नहीं देते। एंड फिर उसके बाद चार्लोट अपना briar magic corpse hunting briar tree use करती है। एंड फिर चार्लोट का मैजिक देख के वेनिका बोलती है मैं शर्त लगा सकती हूँ कि ये मैजिक कर्स के बावजूद बहुत ज़्यादा पावरफुल है। एंड फिर रिल भी अपना मैजिक पेंटिंग मैजिक यूज़ कर देता है। एंड पेंटिंग मैजिक देख के वेनिका बोलती है ये बहुत मज़ेदार है कि तुम पेंटिंग मैजिक यूज़ करके डिफरेंट एलिमेंट्स को बाहर ला सकते हो, पर ये वैसा नहीं है जैसा मैंने सोचा था। एंड फिर उसके बाद वो बोलती है ब्रायर मैजिक गलत है क्योंकि ये तुम्हें ही नीचे खींच रहा है। एंड फिर वेनिका चार्लोट और रील को बताती है कि मुझे तुम लोग से नहीं, मुझे एंटी मैजिक किड और डार्क मैजिक यूज़र से जिसने मेरे बड़े भाई दांते को हराया उससे लड़ना था। मतलब कि वो बोल रही है कि उसे को आस्था और यामी से लड़ना था। एंड उसके अगले पेज में वेनिका बोलती है मुझे उन्हें अपना खिलौने बना के रखना था, वेल इसे रहने दो एंड thanks, यामी के मरने के कारण आफ्टर वर्ल्ड का दरवाज़ा खुल जाएगा। एंड उसके आगे वेनिका बोलती है पर मुझे लगता है कि यामी उतना भी पावरफुल नहीं है क्योंकि दांते से लड़ने के बाद जेनॉन उसे यहाँ ले आया। एंड फिर चार्लोट अपने पास्ट के बारे में सोचती है एंड कुछ लोग बोलते हैं नहीं चार्लोट तुम जीनियस हो, कैप्टन क्या आप मैजिक पढ़ रहे हो? एंड I think ये लोग जो चार्लोट से बात कर रहे हैं वो उसके स्क्वाड वाले हैं, पर मैं श्योर नहीं हूँ, बट जो भी हो आगे बढ़ते हैं। तो उसके बाद चार्लोट बोलती है कर्स एक हथकड़ी जैसा है जो मेरे मैजिक को सरप्रेस करता है। माना मेथड को अच्छे से सीखने के बाद मैंने कर्स ड्रोज को भी अच्छे से यूज़ करना जान लिया है। डोरोथी ने मुझे एक बार बताया था, वैसे डोरोथी कौन है तुम लोग जानते होगे यार, कोरल पीकॉक की कैप्टन है। तो उसने चार्लोट को एक बार बताया था कि दुनिया का पूरा कर्स मैगीक्यूला से आया है। एंड यार अगर ये सच है तो मुझे लगता है कि मैगीक्यूला बहुत ज़्यादा ही पावरफुल है। मतलब यार पूरा दुनिया का कर्स मैगीक्यूला से आया है, तो तुम लोग भी इमेजिन कर सकते हो अगर ये सच है तो कितना ज़्यादा पावरफुल हो सकता है मैगीक्यूला। तो वेल अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो उसके बाद चार्लोट बोलती है तुम्हारे कर्स के कारण ही मैं इतनी स्ट्रांग बनी। एंड फिर चार्लोट माना मेथड Paradise of the blue briar use करती है। एंड फिर ये जो मेंबर्स लोग हैं, जो आठ मेंबर्स हैं, उन लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा ही डैमेज हो जाते हैं, वो लोग बहुत ज़्यादा ही डैमेज हो जाते हैं। एंड इसे देख के वेनिका बोलती है जो कर्स मैंने चार्लोट के ऊपर लगाया था वो कमज़ोर पड़ रहा है। एंड फिर वेनिका अपना दूसरा आँख खोलती है और बोलती है उसने कर्स को एस्टिमेट करके उसे एंटी कर्स जैसे यूज़ किया, ऐसा करने वाला पर्सन एग्जिस्ट करता है, इंटरेस्टिंग। वैसे सच बताना, वेनिका का दूसरा आँख खुलता है तो वेनिका बहुत ज़्यादा खतरनाक लगती है कि नहीं? मुझे तो लगती है सच बोलूँ तो। तुम लोग को क्या लगता है मुझे कमेंट्स में बताओ यस और नो लिख के। एंड वेल अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। एंड फिर चार्लोट ये सब याद करती है, mission inside magic knight polishing, reincarnation of hell और mana method of heart kingdom. And बोलती है ये सभी मेरे लिए नरिशमेंट जैसे हैं और ये है असली blue briar magic, sorry sorry blue briar है वो, एक बार मैं फिर से बोल देता हूँ। तो ये है असली ब्लू ब्रायर मैजिक। और रियली ये देख के तो वहाँ के जो लोग हैं जिसके ऊपर ये अटैक करती है वो लोग दहशत में आ जाते हैं। एंड रियली इन लोग का जो एक्सप्रेशन है उसको देख के दिल खुश हो जाता है। रियली इन लोग का चेहरा देख के बहुत ज़्यादा हंसी आता है। और फिर उसके बाद आता है चार्लोट का नया फॉर्म, जैसा तुम लोग थंबनेल में भी देख चुके होगे और मैं यहाँ पास भी दिखा देता हूँ। तो ये फॉर्म कुछ ऐसा दिखता है। एंड वो बोलती है अब मैं दोनों ब्लू और रेड ब्रायर को कंट्रोल कर सकती हूँ। एंड रियली ये फॉर्म देख के मेरे मन में आया कि कुछ चैप्टर से हम लोग को कैरेक्टर्स के नए नए फॉर्म दिखाए जा रहे हैं, जैसा कि पहले हम लोग को मैरी लियोना का दिखाया गया, फिर उसके बाद yuno का एंड अब चार्लोट का। हो सकता है कि आगे हम लोग को यामी, वानजान, आस्था और भी कैरेक्टर्स के नए फॉर्म दिखाए जाएँ। वैसे अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। एंड फिर चार्लोट सोचती है कि यामी को बचाने के बाद मैं उसे दिखा दूंगी कि मैं कितनी पावरफुल हूँ। एंड फिर चार्लोट को देख के वेनिका हंसती है और बोलती है मुझे एक परफेक्ट एनिमी मिला है। एंड फिर चार्लोट बोलती है ये अनफॉर्चुनेट है पर मैं तुम्हारे साथ लड़ूंगी। एंड फिर वेनिका बोलती है तुम किसके बारे में बात कर रहे हो, मैं तुम्हारे ब्रायर को आराम से हटा दूंगी। एंड फिर चार्लोट रिप्लाई देती है जिसके पास ज़्यादा कर्स है उसे ये ब्रायर और ज़्यादा जोर से पकड़ेगा। एंड फिर वेनिका बोलती है अब मज़ा आएगा। एंड फिर चार्लोट उसको बोलती है तुम केयरलेस हो, एक्साइटेड हो, इसके कारण तुम बिल्कुल भी अलर्ट नहीं हो। एंड फिर वेनिका बोलती है ऐसा मत बोलो। और फिर चार्लोट उसे बोल देती है मैं तुम्हारे जैसे औरतों से थक चुकी हूँ। एंड चार्लोट उसके ऊपर अटैक कर देती है और बोलती है wither away with your ungranted wish, और ये है वो पनिशमेंट जिसे मैंने तुम्हें दिया है। एंड then chapter and हो जाता है। तो अब हम लोग थोड़ा बहुत चैप्टर के बारे में बात करते हैं, उसके बाद वीडियो को एंड करेंगे। तो देखो यार मुझे एक चीज़ समझ नहीं आया कि जेनॉन इतना आसानी से मर कैसे गया, रियली इतना आसानी से मर गया। आई थिंक ये जेनॉन मरा नहीं है इसलिए उसे मरते हुए दिखाया नहीं गया। और वेरिका भी इतने आसानी से नहीं मरेगी यार, इतना आसानी से तो डीमंस वाले लोग मर नहीं जाएंगे, और इतना आसानी से मर गए तो क्या मज़ा आएगा, मज़ा ही क्या आएगा यार फाइट देखने में। तो ये था black clover का मांगा चैप्टर 277 का फुल एक्सप्लेनेशन। अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करना एंड बताओ यार कमेंट्स में कि एक्सप्लेनेशन कैसा लगा चैप्टर का, एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं एंड अरिगातो गोजाइमासु।